Hello everyone, welcome to G Centric. और ये क्वेश्चन पूछा है आईआईटी कानपुर ने 2023 में, और ये क्वेश्चन AC Transient के ऊपर है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, मजा आएगा इसको सॉल्व करने के लिए। One of the best question है इस साल के पेपर में पूछा गया, ठीक है। और हमने चूंकि G सेंट्रिक पर AC Transient भी पढ़ा है, तो मैं उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इस क्वेश्चन में अच्छा क्वेश्चन उसको मानता हूं जिसमें गड्ढे बहुत हो, गिरने के चांसेस बहुत हो, लूप होल्स बहुत हो। उस क्वेश्चन को कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है जो देखते से ही बहुत ज़्यादा टफ लगे, बच्चा छोड़ दे। नहीं, बच्चा अटेम्प्ट भी करे, उससे ललचाए भी सारी चीज़ें, और वो गलती ज़्यादा से ज़्यादा उसके लिए गलती की गुंजाइश हो, वो बहुत बढ़िया क्वेश्चन होता है। स्टूडेंट अपने एनालिटिक्स से जो दिमाग में पढ़ा है उसने बहुत अच्छे से जो कंटेंट उससे कैसे बच निकलता है गड्ढों से, वो आपका टेस्टिंग होगा, रियल टेस्टिंग होगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए हम देखेंगे किस तरीके से रियल टेस्ट करेंगे आपका। The circuit shown in the figure is initially in the steady state with the switch K in open condition and K bar. अब देखिए यहाँ पर एक K bar का स्विच नाम है और एक सिंपल K है, है ना। K1 K2 भी दे देते बट ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए K bar और ये दे दिया। K bar in closed condition with switch K in open condition. ये K क्या है आपका ओपन कंडीशन है, बहुत लॉन्ग पहले है ना, T इनिशियली स्टडी स्टेट पे जब इनिशियली सर्किट है तो ये आपका ओपन है और ये क्लोज है। The switch K is closed and K bar is open simultaneously at the instant T equal to T1. T equal to normally हम क्या बोलते हैं, T equal to 0 पे क्या होता है, ओपन क्लोज होता है, और वहां से हम जीरो माइनस जीरो प्लस निकालते हैं। बट यहाँ पे 0 की जगह इन्होंने क्या दे दिया, T equal to T1 दे दिया, T equal to T1 दे दिया, एक टाइम दे दिया, ठीक है। Where T1 greater than 0, ठीक है, वो ग्रेटर देन 0 है, मतलब पॉजिटिव टाइम ही है और टाइम वैसे भी पॉजिटिव ही रहता है। The minimum value of T one in millisecond such that there is a no transient in the voltage across hundred microfarad capacitor. मतलब ये जो आपका 100 माइक्रोफैराड कैपेसिटर है इसके अक्रॉस आपका कोई भी ट्रांजिएंट नहीं रहे। मतलब हम क्या करेंगे, देखिए सीधा सीधा चीज क्या है, ये है आपका वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर। ये वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर हम लोग यहाँ पे जो भी स्विचिंग कंडीशन है उसके हिसाब से हम लोग generalise voltage VC of T निकाल लेंगे। और आपको बोला है कि भाई ट्रांजिएंट नहीं होना चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे कि ट्रांजिएंट फ्री रहे, मतलब कि इसमें जो ट्रांजिएंट वाला पार्ट, क्योंकि हमें पता है कि कोई भी हम लोग क्या करते हैं, जनरलाइज एक्सप्रेशन हम लोग अगर निकालते किसी भी चीज़ की, चाहे करंट हो वोल्टेज हो कुछ भी हो, अभी हमें कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज पूछा, उसका जनरल एक्सप्रेशन जब निकालेंगे तो उसमें एक डीसी पार्ट होता है और एक हमारा क्या होता है जो आ, बोल सकते हैं कि एक पूरा कांस्टेंट डीसी पार्ट और एक एसी पार्ट है जो कि डाई आउट हो जाता है, थोड़ी एक्सपोनेंशियल नेचर का रहता है, है ना। एसी भी नहीं बोलेंगे उसको, एक्सपोनेंशियल नेचर बोलेंगे, e to the power something में होता है। तो एक्चुअल में वो ट्रांजिएंट रहता है और एक हमारा डीसी पार्ट होता है वो स्टेडी स्टेट होता है, ठीक है। तो वो हमारा जो ट्रांजि नो ट्रांजिएंट फ्री अगर चाहिए, नो ट्रांजिएंट चाहिए, तो वो जो ई टू द पावर के साथ में जो चीजें हैं वो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, जीरो करना पड़ेगा। ठीक है, चलो उस पर बाद में आएँगे। अब यहाँ मुद्दा ये है कि सर सिंपल क्वेश्चन होता कि सिंपल हमारा डीसी सोर्स के साथ होता, डीसी के साथ में ट्रांजिएंट होता तो हम बड़े आसानी से कर लेते, बट यहाँ पर सर एसी सोर्स भी लगा हुआ है। अब क्या करें, कुछ नहीं करना है, आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है। सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है कि एसी के साथ में जो शॉर्ट और ओपन करते हैं हम लोग, डीसी ट्रांजिएंट में क्या करते हैं, हमने सीखा तीन स्टेप में करना कि T equal to zero minus, zero plus और इन्फिनिटी में, वही हमें यहां पर भी करना है। बस एक चीज का ध्यान रखना कि जो कैपेसिटर ओपन या शॉर्ट होगा वो सिर्फ डीसी के केस में होगा, एसी के केस में नहीं होगा, बस, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करें तो यहां पर हमें पता लगेगा T equal to zero minus पे, है ना। प्रॉब्लम समझ गए हम कि भाई कैपेसिटर के अक्रॉस हमें क्या करना है, तीनों स्टेप में जनरलाइज वोल्टेज की एक्सप्रेशन लाना है। सबसे पहले तो वहां पे आते हैं हम लोग। तो हमने सबसे पहले देखा कि स्टेप नंबर वन ये हम लिखते थे T equal to zero minus. अब जीरो माइनस लिखते थे, बट यहां पर आपका जो स्विच क्लोज हो रहा है, ये जीरो माइनस कब लिखते थे, जब T इक्वल टू जीरो पे स्विच क्लोज रहे, बट यहां पे स्विच कब क्लोज हो रहा है, T equal to T one पे। तो हम यहां जीरो लिखने की बजाय हम यहां लिखेंगे T equal to T one minus, T equal to T one minus. कोई भी टाइम होगा उसके, उसके पहले वाली ये टाइम स्केल है भाई, जीरो ना सही, कोई भी एक टी वन टाइम है मान लीजिए, तो उस टाइम के पहले कंडीशन क्या रही होगी सर्किट की, वो देख रहे हैं हम लोग, है ना। जीरो की जगह अब टी वन टाइम आ गया, बस इतना सही फर्क है, और कुछ भी आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया, अदरवाइज कोई ज्यादा फर्क नहीं है ना, कि जीरो की जगह अब कोई टाइम टी है, उससे पहले की कंडीशन उसके बाद की कंडीशन देख लेते हैं, है ना। चलो T equal to zero minus पे, अब जीरो माइनस पे सर हमारे पास दो सर्किट है, कौन कौन से है, एक तो हमारे पास सर एसी है, एसी सोर्स है, और हमारे पास एक डीसी सोर्स है, दो सोर्स है हमारे पास। तो आप देखिए सर्किट बनाइए पहले, और इसमें देखेंगे कि विद सोर्स और विदाउट सोर्स देखते हैं। तो जब आप सर्किट बना लीजिए उसके बाद देख लीजिए कि विद सोर्स या विदाउट सोर्स कैसे देखते हैं कि भाई कैपेसिटर के across T equal to zero minus या टी वन जीरो माइनस कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। टी वन माइनस पे हम क्या देखते हैं कि इस पे हम सिर्फ ये देखेंगे हमारा यहाँ पे एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट कौन सा है, रजिस्टर तो नहीं है, सिर्फ कैपेसिटर है। तो कैपेसिटर के अंदर पहले से वोल्टेज है कि नहीं ये चेक करना है सिर्फ, सिर्फ बाकी और कोई पैरामीटर पर कोई कमेंट नहीं करना है। उसके लिए हमें देखें कैपेसिटर विद सोर्स है या विदाउट सोर्स है, उसके ऊपर इन सोर्स का इंपैक्ट लग रहा है या नहीं लग रहा है वो देखना पड़ेगा। तो अभी अगर कंफ्यूजन है स्विचिंग वाला एक्शन करके एक सर्किट बना लीजिए, उसके बाद हम लोग देख लेते हैं ना। चलो फटाफट बना लेते हैं। तो एक हमारे पास ये टेन ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, एक हमारे पास एसी सोर्स, ठीक है, चलो। और इसको भी हम क्या करते थे, देखो साइन थाउजेंड तो वन है, तो हम पीक वैल्यू में ही ले लेते हैं, तो वन एंगल जीरो ले लेते हैं, वन एंगल जीरो ले लेते हैं करंट। ये आपका क्या रहेगा, ओपन रहेगा, ये क्या बोला है, ओपन रखने का बोला है। और कैपेसिटर अभी देखेंगे हम लोग, कैपेसिटर देखिएगा, पहले हम लोग क्या ले रहे हैं, एसी सोर्स ले लेते हैं, है ना। अब देखो आपको याद है सुपरपोजिशन थ्योरम में मैंने क्या बोला था, जब भी किसी सर्किट में एसी और डीसी दो अलग-अलग सोर्सेज तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक-एक करके सॉल्व करना पड़ेगा। सुपरपोजिशन थ्योरम से ही हम करते थे। तो यहाँ पर भी हम क्या करते हैं कि एक बार एसी ले लेते हैं, एक बार डीसी ले लेते हैं, है ना। तो एक बार एसी ले लेते हैं, तो डीसी को हम क्या करें, यहाँ पे डीसी को हम लोग क्या कर देते हैं, वोल्टेज सोर्स है तो शॉर्ट कर दिया मैंने, शॉर्ट कर दिया। बहुत बहुत बेसिक से बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। और ये कैपेसिटर को हम एज इट इज लिखेंगे क्योंकि शॉर्ट ओपन नहीं करना है, क्योंकि हमने कौन सा सोर्स लिया है, एसी सोर्स लिया है, है ना। एसी सोर्स की बात कर रहे हैं अभी हम लोग, एसी सोर्स की बात कर रहे हैं। तो आप देखो यहां पर ये जो आपका है टेन ओम, अब यहां पर आप समझिएगा, ध्यान से देखिएगा कि ये है ग्राउंड पोटेंशियल। थोड़ी देर के लिए इसको मैं ग्राउंड पोटेंशियल मान लूं जीरो वोल्ट, तो ये जीरो वोल्ट, ये जीरो वोल्ट, तो दो जीरो वोल्ट के यहाँ पे कोई करंट फ्लो करेगा क्या, नहीं करेगा। एक्चुअल में यहाँ पर कोई भी करंट नहीं जा रहा है, एक्चुअल में कोई भी करंट नहीं जा रहा है। और इसको हम कन्वर्ट कर ले अगर हमारे minus J by omega C में, minus J by omega C में कन्वर्ट कर ले तो ये आ जाएगा आपका माइनस जे बाई ओमेगा कितना है, थाउजेंड, थाउजेंड इंटू कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी है, कैपेसिटेंस की वैल्यू hundred micro ten to the power minus six, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चले गया, ऊपर चले गया, तो ये हो जाएगा माइनस टेन जे, ये हो गया माइनस टेन जे, ठीक है। चलो, तो इसका मतलब है कि ये आपका जो वोल्ट, अ, वैल्यू है ये हो जाएगा माइनस टेन जे। अब ध्यान रखिएगा, अब इधर तो कोई करंट जा नहीं रहा है, अब ये करंट जा रहा है और हमें निकालना क्या है अल्टीमेटली, हमें निकालना है कि यहां पर इसके अक्रॉस वीसी जीरो माइनस मतलब T, T one minus, T one minus निकालना है हमें, टी वन माइनस निकालना है। तो यहां पर आप देखिए कि एसी सोर्स की वजह से अगर ये हम लोग निकालें वीसी वन माइनस, वो निकाल लेंगे। तो पहले तो ये देख लेते हैं कि डीसी सोर्स और एसी सोर्स से क्या-क्या इंपैक्ट हो रहा है। तो एसी सोर्स लिया हम लोगों ने, डीसी यहाँ पे हम लोगों ने डिसेबल कर दिया सुपरपोजिशन थ्योरम के हिसाब से, एक एक सोर्स ले रहे हैं हम लोग। तो इस सोर्स के हिसाब से हमें यहाँ पे वीसी टी वन माइनस निकालना है। अब इधर तो कुछ भी करंट, ये शॉर्ट सर्किट पाथ है, यहाँ तो कोई भी करंट वगैरह नहीं जा रहा, तो सिंपल एक वायर जोड़ दो, इस तरीके से ले लो। एक्चुअल में क्या हो रहा है कि ये जो करंट है ये आपका, ये इधर कितना है, टेन, टेन ओम है ना इधर, तो ये करंट इधर भी जाएगा इधर भी जाएगा। इधर जाने वाला करंट इसको हम बोल देते हैं थोड़ी देर के लिए कि आईसी जीरो माइनस करंट। अगर ये करंट पता चल जाए तो करंट और यहाँ पर ओमिक वैल्यू है, ये ओमिक वैल्यू है, इन दोनों का मल्टीप्लाई वोल्टेज हो जाएगा। इस तरीके से कर सकते हैं, या फिर आप इन दोनों को पैरेलली सॉल्व कर लो, देन आप वहां पे वोल्टेज फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूं कि करंट डिवीजन रूल लगा लेता हूं, तो आईसी जीरो माइनस फाइंड आउट हो जाएगा। करंट डिवीजन रूल में जिसमें नहीं निकालते वो ऊपर divided by ten minus ten J, then जो दोनों के बीच में डिवाइड हो रहा उनका एडिशन नीचे, देन टोटल आपका करंट कितना है वन एंगल जीरो है। ये तो हो गया करंट, करंट हो गया। अब हमें अगर वोल्टेज निकालना है वी सी टी माइनस, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टेन जे है ना into current, I into ohmic value है ना, करंट इंटू ओमिक वैल्यू, Ten divided by ten minus ten J, ठीक है। इसको हम लोग रेशनलाइज अगर कर दें तो टेन प्लस टेन जे ये हो जाएगा divided by ten plus ten J, तो ये हमारा नीचे की साइड में हो गया, ऊपर की साइड में हो गया हंड्रेड जे, हंड्रेड जे हो गया ten plus ten J divided by ten square ten square दो सौ, ये हो गया दो सौ, सौ एकम सौ, सौ दूना दो सौ, और ये तो यहाँ से देखो इसमें टू कॉमन, टू कॉमन ले लेंगे तो टू कॉमन से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, देन आपका ये, अ, यहाँ पे फाइव बचेगा, सॉरी फाइव अंदर बचेगा, तो माइनस फाइव जे और ये प्लस का हो जाएगा तो five, five minus five J, ठीक है, फाइव माइनस फाइव जे आएगा, इसको सॉल्व करोगे तो है ना, कर लेना, फाइव माइनस फाइव जे आएगा। और हमें पता है कि यही हमारा क्या रहेगा, वीसी। अच्छा अभी डी, उसकी वजह से तो देख ले, हम डीसी की वजह से देख ले, ये तो एसी की वजह से देखा। अब डीसी की वजह से आप देखोगे तो आप देखो कि डीसी की वजह से अगर मान लीजिए ये ओपन हो जाएगा, ये ओपन हो जाएगा, चलो मैं बना देता हूँ दो मिनट के लिए आपके लिए, वैसे तो मुझे डायरेक्टली दिख रहा है बट ठीक है आपको समझाने के लिए बना देता हूँ। अब देखो दूसरा सोर्स लेंगे, जब डीसी सोर्स ले लेंगे तो डीसी सोर्स ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये करंट सोर्स ओपन हो जाएगा, ठीक है। अभी तो ये भी हमारा ओपन है, है ना। अभी सिंपली हम t equal to zero minus पे ही बना रहे हैं, ये हमारा यहाँ रेजिस्टेंस रहा, ये हमारा वोल्टेज रहा। अब देखिएगा कैपेसिटर विद सोर्स या विदाउट सोर्स है उसका हम लोग पता लगा रहे हैं। तो आपका भले ही सर्किट में डीसी सोर्स दिख रहा है, डीसी सोर्स दिख रहा है, बट इससे इसका इंपैक्ट इस कैपेसिटर पे नहीं लग रहा है, क्योंकि ये वाले बैटरी से करंट इसी लूप में घूमता रहेगा। ऐसे कई सारे बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने हमारे फुल कोर्स में करे हैं, ठीक है। दो अलग-अलग सर्किट में अपने अपने करंट फ्लो करते हैं, तो इस बैटरी की वजह से करंट यहीं का यहीं फ्लो करता रहेगा, वहां तक नहीं जाएगा, क्योंकि ये स्विच क्लोज है, इसको एक पाथ मिल गया, यहीं का यहीं, यहीं का यहीं, उस वाले लूप में जाएगा ही नहीं। तो इसका मतलब है कि भाई कहने को तो ये डीसी दिख रहा है कि हाँ कैपेसिटर पे इंपैक्ट आ सकता है, बट ऑपरेशनली इफेक्टिवनेस तो है ही नहीं इस सोर्स की इसके ऊपर। तो इसका मतलब है कि डीसी के लिए तो विदाउट सोर्स हो गया, विदाउट सोर्स का मतलब इनिशियली रिलैक्स, तो डीसी की वजह से कोई भी वोल्टेज यहां पर नहीं आएगा। इसका मतलब है सिंपली आप क्या करें, स्टेप नंबर वन पे इनिशियली आपका सिर्फ एसी की वजह से ही वोल्टेज आ रहा है, डीसी की वजह से नहीं आ रहा है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो हम ये बोलेंगे कि यहां पर जो हमारा इस वाली स्टेप पे जो वोल्टेज है, ये बोलेंगे कि हम वीसी टी वन माइनस पे क्या आ रहा है आपका फाइव माइनस फाइव जे आ रहा है, और यही वोल्टेज वीसी टी प्लस पे भी यही रहने वाला है, है ना, क्योंकि capacitor does not allow the sudden change. तो आपका यही वोल्टेज यहाँ पे रहने वाला है, जीरो, अ, टी माइनस और टी प्लस पे वही रहने वाला है। अब देखिए इसको अगर हम लोग थोड़ा सा अच्छे से कन्वर्ट कर ले तो हम ये लिख सकते हैं V C T one plus लिख लेते हैं ना, माइनस प्लस कुछ भी लिख सकते हैं। तो इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव रूट टू, है ना, under root five square plus five square करोगे, है ना, और इसका एंगल कितना आ जाएगा forty five degree, minus forty five, है ना, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री आ जाएगा। ये निकालते मैंने सिखाया है, जिसको नहीं पता है प्लीज जाके चैट G-Centrick के चैट बॉक्स पे बोलना कि सर चार क्वाड्रेंट में एंगल निकालने वाला वीडियो का लिंक दे दो, हमारी टीम लिंक प्रोवाइड कर देगी कि इसे कैसे एंगल देखते हैं ना। बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाता है। तो इसको इंस्टेंटेनियस फॉर्म में लिख लेते हैं अगर हम लोग, तो ये आ जाएगा फाइव रूट टू। हमने डायरेक्टली पीक लिया था तो डायरेक्टली पीक ही लेना है, sine, sine thousand T minus forty five, minus forty five, ठीक है, ये हो गया इंस्टेंटेनियस फॉर्म। चलो आगे बढ़े। तो हमने कैपेसिटर के अक्रॉस अभी हमें क्या करना है, हमें पूरा जनरलाइज वोल्टेज लेके आना है। तो अभी t इक्वल टू, अच्छा स्टेप नंबर सेकंड की जरूरत पड़ेगी क्या? नहीं, क्योंकि t स्टेप नंबर टू होता है t इक्वल टू जीरो प्लस, मतलब कि टी वन जीरो प्लस, तो वहां पर तो टी वन प्लस, तो वहां पर तो हमारा वोल्टेज अवेलेबल है, हमें निकालने की जरूरत नहीं। डायरेक्टली अब हमें क्या करना है, स्टेप नंबर थ्री पे जाना है। स्टेप नंबर थ्री, ठीक है, स्टेप नंबर थ्री क्या होता है, t equal to infinite. T equal to infinite पे अगेन हम क्या देखते हैं, विद सोर्स और विदाउट सोर्स। अब देखिए मजेदार चीज है कि फिर वापस से हमें क्या करना पड़ेगा, एसी और डीसी के लिए देखना पड़ेगा, एसी और डीसी के लिए अलग-अलग देखना पड़ेगा। तो याद रखो कि अगर ये स्विच क्लोज हो जाता है उसके लिए सर्किट बनाना पड़ेगा। सर्किट बनाओगे तो आप देखो यहाँ पे ये आपका यहाँ पे करंट सोर्स और ये हो गया स्विच क्लोज, ये स्विच क्लोज हो गया। अभी कैपेसिटर का डिसाइड करते हैं हम लोग, और यहाँ पर इसका भी देख लेते हैं, ये ओपन हो गया तो इसका मतलब है कि आपका, अभी मैं एक साथ बना दे रहा हूं आपको सिर्फ समझाने के लिए। अब देखो अब इसका इंपैक्ट पड़ेगा इसके ऊपर, तो इसका मतलब है कि स्टडी स्टेट में आपका जो कैपेसिटर क्या होता है, कैपेसिटर हो जाएगा, इसको प्रॉपर बना देते हैं, ठीक है, ये हो गया कैपेसिटर आपका। तो देखिए एसी की वजह से जो एसी सोर्स है इसको तो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट पाथ मिल गया, शॉर्ट सर्किट पाथ मिल गया, तो ये करंट का इंपैक्ट इस कैपेसिटर पे होगा क्या? नहीं होगा। तो कहने को दिखने को तो भाई एसी और डीसी है, बट एसी का तो इंपैक्ट ही नहीं आ रहा है, कोई भी इंपैक्ट नहीं आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगा, डीसी सर्किट रहेगा। और यहां पर ये क्या हो जाएगा हमारा, ये आपका फाइव वोल्ट जो है, फाइव वोल्ट है और ये कितना है, टेन ओम है। तो आपका इस टी इक्वल टू इनफाइनाइट पे जो कैपेसिटर है और उसके साथ में अगर सोर्स है तो ये रहेगा ओपन, ये क्या रहेगा, ओपन हो जाएगा। और ओपन होके यहां पर जो वोल्टेज होगा वीसी इनफाइनाइट, वीसी इनफाइनाइट का वोल्टेज, तो ये आप ध्यान से देखो, तो यहां से क्या हो जाएगा, ये एक आपका एक्चुअल में आरसी सर्किट बन गया। क्या बन गया ये, एक सिंपली आरसी नेटवर्क, आरसी सर्किट बन गया, आरसी सर्किट बन गया। तो ये आपका यहाँ पे ये ओपन है तो जीरो एम्पेयर करंट है ना। ओपन क्यों है, क्योंकि वो पूरी तरीके से फुल्ली चार्ज होके क्या हो गया है, ओपन हो गया है ना। वहां पे ये वाला वोल्टेज वहां पे अपीयर हो जाएगा। तो हम ये बोलेंगे कि माइनस प्लस, सॉरी माइनस प्लस यही वोल्टेज यहाँ पे इंपैक्ट आ जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि वीसी इनफाइनाइट कितना हो जाएगा, 5 वोल्ट हो जाएगा, ठीक है, 5 वोल्ट हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं हम लोग कि जनरलाइज एक्सप्रेशन हमें अगर बनाना है V ऑफ टी का, तो हमें V ऑफ इनफाइनाइट है ना, वीसी, वीसी का बना रहे हैं, plus VC T one plus minus VC of infinite bracket close e to the power minus T by tau, minus T by tau, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या है, इसको जब लेंगे तो 5 प्लस, अ, ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका यहाँ पे VC of T one plus, अभी वैल्यू रख देंगे हम लोग, ठीक है, minus five e to the power minus T by tau. अब मुझे क्या करना है, लास्ट स्टेप देखो क्वेश्चन की, उन्होंने बोला है कि भाई such that the minimum value of T one in millisecond such that there is no transient in the voltage across 100 microfarad. तो इसका मतलब है कि यहां पर देखिए ट्रांजिएंट और स्टेडी स्टेट, ये स्टेडी स्टेट होता है और ये ट्रांजिएंट होता है। अब ये ट्रांजिएंट क्या हो जाए, ये हमारा जीरो हो जाए, नो ट्रांजिएंट मतलब जीरो। और ये जीरो कब होगा, जब ये वाली जो वैल्यू है वो 5 के बराबर हो जाए, 5 और 5, 5 माइनस 5 क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये वाली जो वैल्यू है अगर ये 5 के बराबर हो जाए तो ये हमारा पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। समझ रहे हैं, ध्यान से एक बार और रिपीट कर रहा हूं। हमें पूछा है क्वेश्चन में कि भाई नो ट्रांजिएंट चाहिए। नो ट्रांजिएंट का मतलब है कि ये पूरी एक्सप्रेशन क्या हो, जीरो हो जाए। जीरो कब हो सकती है कि ये वाला जो वोल्टेज है वो 5 के बराबर हो जाए, तो प्लस फाइव माइनस फाइव एक दूसरे से कैंसिल होकर जीरो हो जाएगा, तो ट्रांजिएंट फ्री हो जाएगा। तो ओवरऑल वोल्टेज में, ओवरऑल ये वीसी ऑफ टी में आपका कोई भी ट्रांजिएंट नहीं बचेगा। तो इसका मतलब है कि VC of T one plus अगर ये 5 के बराबर हो जाए देन आपको नो ट्रांजिएंट मिलेगा। तो बस इसको 5 के बराबर ब-, बना देते हैं, five root two sine thousand T minus forty five, ठीक है। अब देखो 5 से 5 cancel, 1 by under root sine inverse करेंगे तो ये आ जाएगा आपका thousand T minus forty five, ठीक है। तो ये, ये 45 को भी हम ऐसा लिख दें पाई बाई 4 में, पाई बाई 4 लिख दिया, और sine inverse 1 by root two, sine inverse 1 by root two ये भी पाई बाई 4 हो जाएगा, है ना, 1 बाई रूट टू हो जाएगा साइन इनवर्स। तो यहाँ पर थाउजेंड टी, और ये क्या हो गया हमारा टी वन, ये टाइम कौन सा है, टी वन टाइम है ना, ये टी वन टाइम है, टी वन टाइम है। तो ये हो जाएगा उधर जाके pi by four plus pi by four two, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा, और T one equal to pi divided by two into thousand, two into thousand. इसका मतलब है कि three point one four divided by two और थाउजेंड मिली पूछा है ना, तो ऊपर जाके ten to power minus three, minus three मतलब मिली सेकेंड, और इसको करेंगे तो ये आ जाएगा आपका टी वन, ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट five seven, one point five seven millisecond is the answer. ये वो टाइम है, हमेशा जीरो पे चलता था, बट इस बार T one one point five millisecond जहां पे आपका स्विचिंग एक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये था मजेदार क्वेश्चन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। यहां पर वापस मैं रिवाइज करवाता हूं आपको कि अल्टीमेटली देखने में Ac Transient का क्वेश्चन है, बट यहां पे एसी डीसी मिक्सिंग है। कमाल की चीज है कि स्टेप नंबर वन पे हम लोग एसी और डीसी दोनों को लेके चले थे, बट यहां पर डीसी का इंपैक्ट नहीं था, सिर्फ एसी का इंपैक्ट था। और यहां पर जब हमें सेकंड स्टेप की जरूरत पड़ी नहीं, थर्ड स्टेप में जब टी इक्वल टू इनफाइनाइट था, जब विद सोर्स और विदाउट सोर्स हमें चेक करना था, तो वहां पर एसी का इंपैक्ट नहीं आया, सिर्फ डीसी का इंपैक्ट आया, है ना। तो ओवरऑल फिर हम लोगों ने क्या किया, जो नो ट्रांजिएंट वाली कंडीशन थी वहां से थोड़ा सा दिमाग लगाया और उसको वहां पे सॉल्व करके जो कि पांच के बराबर आ जाएगा तो वहां पे रख दिया। तो इसका मतलब है कि आपको कभी भी ऐसे Ac Transient दे दो तो हवा नहीं बनाना है, आप प्रोसेस करिए क्वेश्चन को जो आपने सीखा है। भाई डीसी ट्रांजिएंट में हमने देखा है कि ओपन शॉर्ट होता है, बट Ac Transient में नहीं है। Source free condition, no transient वाली कंडीशन, सारी चीज पढ़ाई है। भाई नो ट्रांजिएंट अचानक से आ जाता ना, स्टूडेंट घबरा जाता क्या हो रहा है। भाई आपका जनरलाइज एक्सप्रेशन है, उसमें से ट्रांजिएंट हटाना है, सिंपल सी ये वाली कहानी है। तो जितना आप सिंप्लिसिटी के साथ में चीज़ों को देखेंगे, जो आपने सीखा है उसको अप्लाई करो धीरे धीरे। शुरू शुरू में थोड़ा सा कठिन होता है अप्लाई करना, थोड़ा पेन नहीं चलेगा, आधा सॉल्यूशन करोगे, फिर आदत लग जाएगी, हाँ चलो देखते हैं क्वेश्चन, इत्मीनान से गहरी सांस लेके, घबराओ नहीं कि नहीं बनेगा, बनेगा, स्टेप बाय स्टेप आप जो जो क्वेश्चन में बोलता जाए उसको फॉलो करते जाइए, ठीक है। और पूरा नेटवर्क पढ़ना है आपको G Centrick से, तो आइए 188 lectures में 450 क्वेश्चन के साथ में पूरा पूरा करवा दिया जाएगा। क्रैश कोर्स अवेलेबल है, पीडीएफ नोट्स है, चैट बॉक्स है, जहां पर भी आपको डाउट है चैट के थ्रू आप देख सकते हैं। और पूरा पैकेज आपका 399 में अवेलेबल है G Centrick App पे जाके जाइए, रिव्यू देखिए, मजेदार तरीके से आपको अच्छा लगे तो रिव्यू भी करिएगा वहां पे। और बहुत अच्छे से बिल्कुल जीरो से लेके एडवांस लेवल तक आपका पूरा कोर्स कवर कराया है, ठीक है। Okay, thank you so much.